नमस्ते, आप सभी का स्वागत है Trending Economics पर। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं उत्पादक ऋण क्या होता है। इसे इंग्लिश में प्रोडक्टिव लोन्स कहा जाता है। जब आप पब्लिक फाइनेंस पढ़ते हैं, उसमें जब पब्लिक डेट के बारे में पढ़ते हैं तो आपको ये टॉपिक देखने को मिलता है। आइए समझते हैं। उत्पादक ऋण ऐसे ऋण होते हैं जिनका प्रयोग ऐसे कार्यों में किया जाता है जिनके बदले में इतनी राशि या लाभ प्राप्त हो जाता है कि मूलधन यानी प्रिंसिपल अमाउंट और ब्याज मतलब इंटरेस्ट का भुगतान किया जा सके। तो पहले सरकार ऋण लेती है, फिर इन ऋणों को ऐसे कार्यों पर व्यय किया जाता है जिससे सरकार को रिटर्न कुछ मिल सके लाभ के रूप में, ठीक है, या कोई राशि मिल सके जिससे जो लोन लिया है यानी प्रिंसिपल अमाउंट और उसके साथ में क्योंकि उसको इंटरेस्ट भी देना है, जब दोनों ही अमाउंट मिला करके सरकार भुगतान कर देती है अपने लाभ से, लाभ कमा करके, वो राशि कमा करके, तो इसको ही उत्पादक ऋण कहते हैं। एक परिभाषा हमने ली है, कई सारी परिभाषाएं थी, लेकिन प्रोफेसर जे के मेहता के अनुसार इनकी परिभाषा बहुत अच्छी आई। समझिए, प्रोफेसर जे के मेहता के अनुसार उत्पादक ऋण वे ऋण होते हैं जिनकी धनराशि को ऐसे व्यवसायों में लगाया जाता है जिनकी आय से उसके मूलधन और ब्याज को ब्याज ब्याज की ऋण की परिपक्वता के बाद लौटाया जा सके। तो इनके भी कहने का सेम मतलब है कि सरकार पहले लोन लेती है, फिर ऐसे व्यवसायों पर लगाया जाता है जिनसे सरकार को कुछ आय मिल जाए और उस आय का फिर से वो जो लोन लिया था उसका प्रिंसिपल अमाउंट और प्लस इंटरेस्ट दोनों वापस कर सके, इसी को उत्पादक ऋण कहते हैं, ठीक है। एक नीचे नोट लिखा हुआ है, इसको पढ़िए और उसके बाद हम एग्जाम्पल देखेंगे। नोट कह रहा है इन्हें पुनरुत्पादक ऋण यानी रिप्रोडक्टिव लोन्स भी कहते हैं। तो पुनरुत्पादक लोन कहिए या उत्पादक लोन्स कहिए, दोनों सेम होते हैं। अब उदाहरण देखते हैं जिससे बिल्कुल क्लियर हो जाए। जैसे सरकार बहुत सारे उद्योगों पर व्यय करती है, ठीक है, तो जब सरकार उद्योगों पर व्यय करती है तो ऐसे व्ययों को भी हम क्या कहते हैं, उत्पादक व्यय कहते हैं। ये पहला एग्जाम्पल हो गया। इसी तरह आपने देखा होगा बहुत सारी सिंचाई योजनाएं आती हैं, सरकार उस पर बहुत सारी खर्च करती है या संस्थाएं बनाती है, ठीक है, उससे कुछ सरकार को आय होती है। तो जो सिंचाई पर व्यय होता है ये भी एक एग्जाम्पल है पुनरुत्पादक लोन्स का, रिप्रोडक्टिव लोन्स का। अगला है परिवहन योजनाओं पर व्यय। तो परिवहन सरकार बसें वगैरह चलाती है, ठीक है, आप जानते हैं जब बस में, सरकारी बस में बैठते हैं तो वो कुछ हमसे चार्ज करता है, इससे भी सरकार को आय होती है, तो ये भी एक इसका एग्जाम्पल है, ठीक है, उत्पादन उत्पादक लोन का एग्जाम्पल है। अगला है विकास कार्यक्रमों पर व्यय। तो विकास कार्यक्रम जो होते हैं, डेवलपमेंट बहुत सारे प्रोग्राम्स होते हैं सरकार चलाती है, उसमें बहुत सारे व्यय होता है, इसको भी उत्पादक ऋण कहा जाता है। तो I hope ये चीज़ आपको क्लियर हुई होगी।